वाला तुर्पति मंदर के संबंध में जो सूचनाय प्राप्त हो रही हैं उनको सुन करके अत्यंत कश्ट हुआ है कि हमारी धार्मिक व्यवस्ता में इस तरह की मिलावट करना घी में मिलावट करना लडू में मिलावट करना और जिसे प्रशाद कहा जाता है प्रशाद सब्द का अर्थ न समझने के कारण बिदी निशेद मंदरों की विवस्था और मंदरों में पराप्त होने वाले प्रशाद की विवस्था तो इसमें सुद्धवस्थू होनी चाहिए यग्य करना है भगवान को नईविद्ध रखना भी यग्य है यग्य में पवित्र गो लक्षणा गाय का घृत होना चाहिए गो माता के घृत से ही भगवान के नईविद्ध का निर्माण हो पवित्रता से हो पवित्र लोग निर्माण करें और उसका वित्रण किया जाए यह अभीष्ट हुआ करता है, सभी लोग यही चाहते हैं और यही विवस्था है, यह अपराद कैसे हुआ है और कितने दिन तक होता रहा, वहां के जो संचालक हैं, उन लोगों ने क्यों ध्यान नहीं दिया, इन सब बातों पर बहुत विचार करने की आवश्चता है, इसलिए हम सास्त्रों में वर्णब विवस्था है, आस्रम विवस्था है, और अधिकार विवस्था है, किसे क्या करना चाहिए, यह राजनितिक लोगों का काम नहीं है, मंदरों का संचालन करना, यह सासन का काम नहीं है, मंदरों का संचालन करना, जिनका यह विशय है, धर्म का विश सब्सक्राइब का अलग अलग नर्देश है इसके प्रामाण ये गुध्धि वेदेश रादना में अनेक्ता रहें लेकिन सबी के लिए प्रमान तो कि भड़न ही संद्ग हुसे शाश्न को इस विशय पर विचार करना चाहिए, group India के धार्मिक स्थान धर्म के केंदर ये तो हिंदुों एंदूं के मुख्यबिंदू हैं, केंद्र हैं यहां ब्रह्म और धर्म की शत्त्ता विद्मान होती हैं, मंदरों में उर्तीर्थों में, उस भाव से हम लोग जाते हैं, वहां दर्सन करते हैं, प्रिशाद वहां लेते हैं, और जब यह सूचना मिले कि इस प्रिशाद में चर्वी है, अभक्ष है, जो ऐसी वस्तुओं से मिलावट इसमें की गई है, जो नहीं होनी चाहिए, तो आचारी के पास होता, आचारी के पास होता, परंपरा वाले आचारी के पास होता, संप्रदाय आचारी के पास होता, तो यह गलती कभी नहीं हो सकती थी, यह तदर्थ है, इन सब में सुधार होना चाहिए, मालुम करना चाहिए, कि वह है मिलावटी घी कहां से आया, कि हम लोग यह मानते हैं कि असली दूध नकली दूध असली घी नकली घी असली हिंदू नकली हिंदू यह भी आवश्चक है जानना कौन असली हिंदू है कौन असली धर्माचारी है कौन असली पूजा करने वाला अर्चक है जिसे पूजा पाठ और सास्त्रों का ग्यान है औ और जो वहाँ विवस्थापक हैं, वो मंदिर की शंपूर्ण विधी के ग्याता हैं कि नहीं हैं, यह जान करके ही उनकी निव्ति की जानी चाहिए, जो भी वहाँ के संचालक हैं, जिनके संदक्च कत्व में उस मंदिर का संचालन हो रहा है, वो भूल सुधार करें, और भवि और भगवत पादाद्य शंकराचार जी महराज, सभी सनातन धर्माव लंगियों को सदबुद्धी प्रदान करें.